नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं online stuff YouTube channel और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं YouTube channel कैसे क्रिएट करना है। आपको YouTube channel क्यों क्रिएट करना चाहिए, इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, इससे आप कैसे अर्निंग कर सकते हैं, ये सारी पॉइंट्स में हम नहीं पढ़ने वाले। हम आते हैं सीधे स्ट्रेट फॉरवर्ड पॉइंट पे, जो कि है YouTube channel kaise create करना है। तो यहाँ पे न्यू चैनल क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको लॉगिन कर लेना है आपकी जीमेल की अकाउंट में, जिस भी जीमेल से आप YouTube channel create करना चाहते हैं। उसके बाद आपको जाना है यूट्यूब की वेबसाइट पे और आप ऑटोमेटिकली यहाँ पे साइन इन हो जाएंगे क्योंकि आपने जीमेल पे पहले से ही लॉगिन करके रखा है। अगर आपको इस तरीके का ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है साइन इन का, तो आपको इस बटन के ऊपर क्लिक कर लेना है। अगर आप ऑटोमेटिकली साइन इन नहीं हो पा रहे यूट्यूब पे, इस पे क्लिक करने के बाद आप जो भी मेल आईडी से साइन इन है वो मेल आईडी आपको सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आप यहाँ पे यूट्यूब में ऑटोमेटिकली साइन इन हो जाएंगे। उसके बाद आपको ऊपर यहाँ पे जो प्रोफाइल पिक्चर दिख रहा है आपका, इसके ऊपर क्लिक कर लेना है और एक ऑप्शंस का ड्रॉप डाउन यहाँ पे ओपन हो जाएगा। सबसे पहला जो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है क्रिएट अ चैनल, इसके ऊपर क्लिक कर लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पे इस तरीके का एक पॉपअप आ जाएगा। आपको अब यहाँ पे गेट स्टार्टेड बटन पे क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे choose how to create YouTube channel के अंडर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिल जा रहे हैं। Use your name left side का जो ऑप्शन है, तो आपने जीमेल आईडी पे आपका जो भी नाम सेटअप किया होगा वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। हो सकता है आपको यहाँ पे आपका पर्सनल नाम भी शो हो रहा हो, क्योंकि मैंने यहाँ पे जीमेल जो है मेरा online stuff नाम से क्रिएट किया था, तो उस वजह से मुझे ये नाम यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आपको यहाँ पे आपका पर्सनल नेम शो हो रहा होगा। तो अगर आप इसी नाम से चैनल क्रिएट करना चाहते हैं तो ये जो सेलेक्ट बटन दिखाई दे रहा है इसके ऊपर क्लिक कर लीजिए। और अगर आप आपका ये जो नाम है इसे यूज़ नहीं करना चाहते और कस्टम नेम आप आपके चैनल को देना चाहते तो राइट हैंड साइड में आपको ये जो ऑप्शन मिल जा रहा है यूज़ अ कस्टम नेम, इसके अंडर ये जो सेलेक्ट बटन आपको दिखाई दे रहा है इसके ऊपर क्लिक कर लीजिए, जिसके बाद आप आपकी चैनल को आपके हिसाब से कस्टम नेम यहाँ पे दे पाएंगे। तो इस बटन के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद एक चैनल क्रिएट का पेज ओपन हो जाएगा इस तरीके से। सबसे पहले अब यहाँ पे इनपुट बॉक्स में आप जो भी नाम देना चाहते हैं आपके चैनल को वो आप यहाँ पे टाइप कर लीजिए। चैनल नाम यहाँ पे डालने के बाद नीचे आपको ये जो टर्म्स कंडीशन का बॉक्स दिखाई दे रहा है इसे यहाँ से क्लिक कर लीजिए और बाद में आपको क्रिएट बटन के ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद एक और पेज आपके यहाँ पे ओपन हो जाएगा जो कि है हमारा चैनल सेटअप का। तो इस चैनल सेटअप पेज पे आप अपनी चैनल का पूरा सेटअप कर सकते हैं और आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन भी आ जाएगा चैनल सक्सेसफुली क्रिएटेड। अब यहाँ पर आप आपकी चैनल का जो भी प्रोफाइल पिक्चर है वो सेट कर सकते हैं। अबाउट सेक्शन आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं और आपकी सोशल मीडिया की लिंक्स भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं, या फिर इस सारी प्रोसीजर को आप बाद में भी कर सकते हैं। सीधे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है और सेटअप लेटर ये जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक कर लीजिए। लेकिन फिलहाल हम यहाँ पे सिर्फ हमारा जो लोगो है यानी कि प्रोफाइल पिक्चर है वो यहाँ पे सेट करने वाले हैं और बाकी चीज़ें हम आने वाले वीडियोस में देखने वाले हैं।
अबाउट सेक्शन कैसे डालना है, सोशल मीडिया लिंक्स और वेबसाइट की लिंक कैसे पेस्ट करनी है चैनल में। मैं यहाँ से जो मैंने लोगो क्रिएट किया था वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद आपको सीधा नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है और यहाँ पे आपको ये जो सेव एंड कंटिन्यू बटन दिखाई दे रहा है इसके ऊपर क्लिक कर लीजिए। अब आपका चैनल यहाँ पे सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है और आप यहाँ पे आपकी चैनल की पेज पे अब ऑटोमेटिकली रीडायरेक्ट हो जाएंगे, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। हमारा लोगो यहाँ पे आ चुका है। हमारा जो बैनर है या फिर जिसे हम चैनल आर्ट कहते हैं वो भी हम यहाँ से सेट कर लेते हैं, जिससे कि हमारा इनिशियल चैनल सेटअप जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो ये जो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है बटन कस्टमाइज चैनल, इसके ऊपर क्लिक कर लीजिए। उसके बाद आप ऑटोमेटिकली आपके यूट्यूब क्रिएटर स्टूडियो में रीडायरेक्ट हो जाएंगे और यूट्यूब क्रिएटर स्टूडियो में जो कस्टमाइज ऑप्शन है उस पेज के अंडर आप यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाएंगे। तो इस ऑप्शन को यहाँ से क्लोज कर लीजिए। इस पेज पर आपको यहाँ पे जो सेकंड टैब दिखाई दे रहा है ब्रांडिंग का, इसके ऊपर क्लिक कर लीजिए। अब जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारा जो लोगो है यानी कि प्रोफाइल पिक्चर है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ चुका है। बैनर इमेज को हम यहाँ से सेट कर लेते हैं। बैनर इमेज आपने जो भी क्रिएट किया होगा, हो सकता है आपको उसको रिसाइज करना पड़ेगा, क्योंकि वो जो बैनर इमेज है वो अलग-अलग डिवाइसेस पे अलग-अलग शो होता है। डिवाइसेस यानी कि यूट्यूब टीवी पे ये जो है इस तरीके से फुल इमेज शो होगी। अगर आप डेस्कटॉप पे देखने जाएंगे तो ये जो बॉक्स आपको दिखाई दे रहा है सेंटर में, इसी बॉक्स के अंडर जो भी आपका कंटेंट है वो यहाँ पे सिर्फ शो होगा। तो हो सकता है आपका जो बैनर आर्ट आपने क्रिएट किया होगा चैनल आर्ट, वो यहाँ पे प्रॉपर तरीके से सेट ना हो। तो सिर्फ आपको अब डन बटन पे क्लिक कर लेना है। इसे आप बाद में भी फिर से एडिट कर सकते हैं। आने वाले वीडियोस में हम वो भी देखने वाले हैं कि प्रॉपर चैनल आर्ट कैसे क्रिएट करना है, जो कि डेस्कटॉप और मोबाइल पे सारे डिवाइसेस पे शो हो जाए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इन्होंने डायमेंशंस भी दिए हुए हैं, अगर आप यहाँ पे इसका यूज़ करके चैनल आर्ट क्रिएट करना चाहते हैं। और अब हमारा थर्ड ऑप्शन आता है जो कि है वीडियो वाटरमार्क। वीडियो वाटरमार्क के अंडर आपका जो भी वीडियो रहेगा उसके राइट बॉटम कॉर्नर में इस तरीके से वाटरमार्क शो हो जाएगा ऑटोमेटिकली, और इसे आप ऑप्शनल रख सकते हैं। ये जो है अपलोड करना या नहीं करना ये आपके ऊपर है, ये जो स्टेप है ऑप्शनल है। फिलहाल हम यहाँ पे हमने जो लोगो क्रिएट किया था वही सेटअप कर लेते हैं। अपलोड करने के बाद आप इसे क्रॉप भी कर सकते हैं। अगर आप आपकी लोगो का सिर्फ सेलेक्टेड पोर्शन ही दिखाना चाहते हैं तो इस तरीके से आप उसे क्रॉप भी कर सकते हैं। एक बार आपने यहाँ पे इमेज सेलेक्ट कर ली, उसके बाद आपको ये जो डन बटन दिखाई दे रहा है इसके ऊपर क्लिक कर लीजिए। जैसे ही आप इमेज अपलोड कर देंगे उसके बाद आपको यहाँ पे डिस्प्ले टाइम के अंडर तीन ऑप्शन शो हो रहे हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं, end of video, custom start time और एंटायर वीडियो। अगर आप फर्स्ट ऑप्शन सेट करते हैं जो कि एंड ऑफ द वीडियो, तो आपका वीडियो जो है उसके एंडिंग में ये वाटरमार्क अपीयर हो जाएगा। Second option custom start time अगर आप सेलेक्ट करते हैं, एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं यहाँ पे 30 सेकंड यहाँ पे सेट करता हूँ तो जैसे ही आपका वीडियो 30 सेकंड का प्ले हो जाएगा उसके बाद आपका वाटरमार्क ऑटोमेटिकली अपीयर हो जाएगा।
और लास्ट का जो ऑप्शन है एंटायर वीडियो, यानी कि स्टार्ट से लेके एंड तक ये वाटरमार्क आपकी वीडियो पे रहने वाला है। एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, अगर आप यहाँ पे चैनल इंट्रो डाल रहे हैं तो सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट करिए जो कि है custom start time. Channel intro खत्म होने के बाद वो जो सेकंड है वो आप यहाँ पे डाल दीजिए। एग्जाम्पल के तौर पर अगर आपका सात सेकंड का चैनल इंट्रो है तो सात सेकंड सेलेक्ट कर लीजिए। और सबसे आखिर में ये जो पब्लिश बटन आपको दिखाई दे रहा है इसके ऊपर क्लिक कर लीजिए और आपका ये जो पूरा यहाँ पे सेटिंग है ये अब यहाँ पे सेव हो जाएगा। आपको यहाँ पे दो से तीन सेकंड का वेट करना है। उसके बाद आपको इस तरीके का एक नोटिफिकेशन भी आ जाएगा, चेंजेस पब्लिश्ड। अब आप इस व्यू चैनल ऑप्शन पे क्लिक करके आपके चैनल को विजिट कर सकते हैं। अब जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा चैनल आर्ट भी यहाँ पे सेटअप हो चुका है। अब आने वाले वीडियोस में हम अबाउट सेक्शन कैसे फिल करना है, आपकी चैनल के टैग्स कैसे डालने हैं, सोशल मीडिया लिंक्स और वेबसाइट का लिंक कैसे पेस्ट करना है, बाकी सेटिंग्स आपको आपकी चैनल के अंडर क्या-क्या करने हैं और यूट्यूब स्टूडियो में आप बाकी सेटिंग्स क्या-क्या और कैसे कर सकते हैं, ये पूरी चीज़ें आने वाले हम इस यूट्यूब वीडियो सीरीज़ के अंडर देखने वाले हैं। और यूट्यूब स्टूडियो में लॉगिन करने के बाद हो सकता है आपको ये जो प्रोफाइल पिक्चर है आपका यहाँ पे शो नहीं हो रहा होगा, तो आपको सिर्फ इस पेज को रिफ्रेश कर लेना है। फिर भी आपको ये लोगो आपका यहाँ पे शो नहीं हो रहा है तो आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ी देर बाद आपका ये जो लोगो है यहाँ पे अपीयर हो जाएगा, जो कि हमने चैनल क्रिएट करते वक्त जो प्रोफाइल पिक्चर सेट किया था। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करेगा और बाकी यूट्यूब के वीडियोस भी आप देखना चाहते हैं तो आपको इस प्लेलिस्ट सेक्शन में जाना है और यहाँ पे आपको यूट्यूब प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी। उस यूट्यूब प्लेलिस्ट में जाने के बाद आप बाकी यूट्यूब के वीडियोस को भी चेकआउट कर पाएंगे। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।